Windows Server 2019 tutorial series के इस वीडियो के अंदर हम देखने जा रहे हैं कि Windows Server 2019 Active Directory के अंदर हम OU किस तरह से क्रिएट कर सकते हैं और उसे मैनेज कर सकते हैं। सबसे पहले ये समझ लेते हैं कि OU क्या है और उसे समझने के लिए हम एक एग्जांपल ले लेते हैं। मान लीजिए कि आपके पास आपके कंप्यूटर में बहुत सारे वर्ड डॉक्यूमेंट्स है, कुछ फोटोज है और कुछ सॉफ्टवेयर पड़े हुए हैं। तो जैसे हम कंप्यूटर के अंदर यूज करते हैं फोल्डर का, कि जिससे आप एक फोल्डर के अंदर सारे डॉक्यूमेंट्स रखेंगे, एक फोल्डर के अंदर सारे इमेजेस जो फोटोज है उसे स्टोर करेंगे और एक फोल्डर के अंदर सारे सॉफ्टवेयर स्टोर करेंगे, जिससे वो सारी फाइल्स को आप प्रॉपरली अरेंज कर पाए। वैसे ही Active Directory के अंदर वही काम OU का है। OU को हम यूज करते हैं यूजर्स, कंप्यूटर्स, ग्रुप और इवन चाइल्ड OU को स्टोर करने के लिए। जैसे हम एक बोल सकते हैं कि OU जो है वो एक टाइप का कंटेनर है Active Directory के अंदर, जो हमारे सारे Active Directory ऑब्जेक्ट को स्टोर करता है। और OU की हेल्प से ही हम हमारे ऑर्गेनाइजेशन का एक स्ट्रक्चर बना सकते हैं, जिससे हम हमारे Active Directory को प्रॉपरली मैनेज कर पाए। दूसरे भी रीजन है जिसके लिए OU बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे कि आप प्रॉपरली एक स्ट्रक्चर बना सकते हो अपने Active Directory ऑब्जेक्ट्स का, जिससे आप प्रॉपरली उसे मैनेज कर पाए। आप OU की हेल्प से डेलीगेशन दे सकते हो। अगर आप ऐसा चाहते हो कि कोई एडमिन पूरे Active Directory को मैनेज ना करे, पर्टिकुलर यूजर को मैं ये डेलीगेशन देना चाहता हूं कि उस OU के अंदर वो यूजर क्रिएट कर पाए और उसे मैनेज कर पाए, तो उसके लिए हम यूज कर सकते हैं OU का। और आप OU के ऊपर ग्रुप पॉलिसी असाइन कर सकते हो। जितने भी आपके Active Directory के अंदर बिल्ट इन कंटेनर्स है, जैसे अगर हम यहाँ पर देखें built in computers, foreign security principles, manage service accounts और यूजर्स, उसके ऊपर आप ग्रुप पॉलिसी अटैच नहीं कर सकते हो। आप चाहे तो आप डोमेन के ऊपर अटैच करके उस पर अप्लाई कर सकते हो, इनहेरिट करवा सकते हो, बट आप बिल्ट इन कंटेनर के ऊपर ग्रुप पॉलिसी अटैच नहीं कर सकते हो। तो जीपीओ के लिए भी, ग्रुप पॉलिसी मैनेजमेंट के लिए भी आपके पास OU का होना जरूरी है। जब आप OU का प्लानिंग और नेमिंग करें तभी भी कुछ चीजें ध्यान में रखना बहुत जरूरी है। फॉर एन एग्जाम्पल हम ले रहे हैं कि जब भी आप OU का प्लानिंग करें आपके Active Directory के अंदर, तो पहला जो लेआउट है वो सेट कीजिए जियोग्राफिकल लेआउट। मीन्स वहां पर आप सेट कर सकते हैं कंट्रीज। अगर आपका ऑर्गेनाइजेशन मल्टीपल कंट्रीज में रन हो रहा है तो उस टाइम पे आप OU पहले क्रिएट कर सकते हैं कंट्रीज के नेम पे। दूसरा हो सकता है सिटीज या लोकेशन, जहां पर आपका Active Directory मीन्स जहां पर आपका ऑर्गेनाइजेशन जिस सिटी में है उसके नाम से आप OU क्रिएट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आपकी कंपनी ऑपरेट हो रही है सूरत में, अहमदाबाद में और मुंबई में, तो आप वहां पर तीन सेपरेट OU क्रिएट कर सकते हो उस सिटी के नाम से।
फिर सेकंड लेवल पे आता है कॉर्पोरेट ऑर्गेनाइजेशनल चार्ट, यानी कि डिपार्टमेंट वाइज। अब मान लीजिए कि आपकी कंपनी ऑपरेट हो रही है मुंबई में, तो आपने वहां पर OU क्रिएट किया है मुंबई का। अब मुंबई के अंदर आप अपने डिपार्टमेंट वाइज वहां पर OU बना सकते हैं। For example HR department, accounting department, marketing department, sales department, वैसे ही। और उसके अंदर आप administrative control point of view, जैसे कि मान लीजिए वहां पर आपने यूजर्स बनाए हैं तो एक सेपरेट OU बनाइए। फॉर एग्जांपल अकाउंटिंग के अंदर यूजर के लिए एक OU बना सकते हैं, अकाउंटिंग यूजर्स। कंप्यूटर्स के लिए हम एक और OU बना सकते हैं, हम नाम दे सकते हैं अकाउंटिंग कंप्यूटर्स, जिससे आप अपने Active Directory को प्रॉपरली मैनेज कर पाए। देखते हैं हम OU किस तरह से क्रिएट कर सकते हैं। OU क्रिएट करने के लिए सेम हमारे पास दो मेथड अवेलेबल है, GUI और CUI। बट एक बात है कि OU आपको रेयरली क्रिएट करने पड़ेंगे। अगर एक बार आपने OU बना लिया है तो फिर उसे सिर्फ हमें यूज करना है, उसके अंदर हमें ज्यादातर चेंजेस करने पड़ते नहीं है। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि हम ग्राफिकली OU किस तरह से क्रिएट कर सकते हैं। उसके लिए हम सिर्फ यूज करेंगे Active Directory users and computer snapping का। तो चलते हैं हमारे Windows Server 2019 डोमेन कंट्रोलर के ऊपर। यहाँ पर मैं सबसे पहले क्लिक कर लेता हूं हमारे डोमेन के नाम के ऊपर और फिर मैं यहाँ पर क्लिक करता हूं यहाँ पर, जिससे न्यू कंटेनर जो OU है उसका विजार्ड स्टार्ट हो जाएगा। आप चाहे तो यहाँ पर राइट क्लिक कीजिए, सिलेक्ट कीजिए न्यू और यहाँ से सिलेक्ट कीजिए OU। मैं यहाँ पर नाम दे देता हूं फॉर एग्जाम्पल मुंबई। अब यहां पर आप देख सकते हैं कि ये चेकबॉक्स सिलेक्टेड है, protect container from accidental deletion. इस प्रोटेक्शन की हेल्प से अगर बाय चांस आपने कभी OU सिलेक्ट किया हुआ है और डिलीट की प्रेस हो जाती है तभी भी ये OU डिलीट नहीं होगा और इसलिए हमें इस चेकबॉक्स को ऑन ही रखना चाहिए। हम क्लिक करते हैं ओके बटन के ऊपर। सो जो हमने वहां पर प्लानिंग देखा था, स्ट्रक्चर देखा था कि किस तरह से बनाना चाहिए, तो वहां से हमने सेट किया है लोकेशन। अब उसके अंदर हम चाइल्ड OU बनाने के लिए जा रहे हैं, जिसे मैं नाम देना चाहता हूं अकाउंटिंग। OU को सिलेक्ट कर लीजिए और अब मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूं, जिससे भी सेम विजार्ड स्टार्ट होगा और यहाँ पर नाम दे देते हैं अकाउंटिंग। ओके, हमने यहाँ से नाम स्पेसिफाई कर दिया अकाउंटिंग और क्लिक करता हूं ओके बटन के ऊपर। फाइन, अब मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ IT started local के ऊपर और एक और OU मैं यहाँ पर क्रिएट कर लेता हूँ, जिसे मैं नाम देता हूँ मार्केटिंग। क्लिक करते हैं ओके पे और अब हम ये देखना चाहते हैं कि एक्चुअली मुझे OU बनाना था मुंबई के अंदर, बट गलती से OU बन गया है बाहर, तो हम उसे मूव करना चाहते हैं। और जैसे आप मूव करने के लिए जाओगे आप वहां पर एक प्रॉब्लम फेस करोगे। देखते हैं किस तरह से हम OU को मूव कर सकते हैं। राइट क्लिक और मैं यहां से सेलेक्ट करता हूं मूव और हम उसे स्टोर करना चाहते हैं मुंबई के अंदर। क्लिक करते हैं ओके बटन के ऊपर और जैसे आप यहाँ पर देख रहे हैं कि हमें यहाँ पर मैसेज मिल रहा है एक्सेस इज डिनाइड, आप इस ऑब्जेक्ट को मूव नहीं कर सकते हो। क्यों? अगर आप इसे डिलीट करना चाहो तो भी ये डिलीट नहीं होगा। क्यों? क्योंकि हमने वहां पर वो ऑप्शन सेट किया था प्रोटेक्ट फ्रॉम एक्सीडेंटल डिलीशन, और इसीलिए ना तो हम इस OU को मूव कर पा रहे हैं और ना ही इस OU को हम डिलीट कर पा रहे हैं। तो उसके लिए आप जा सकते हैं उस OU की प्रॉपर्टीज के अंदर, बट बाय डिफॉल्ट ये टैब वहां पर अवेलेबल नहीं होगी जिसकी हमें जरूरत है। वो टैब लाने के लिए हमें क्लिक करना होगा व्यू पे और यहां से हमें सेलेक्ट करना है एडवांस फीचर। उसके बाद वापस आपको क्लिक करना है आपके OU के ऊपर, राइट क्लिक कीजिए उस OU पे, सिलेक्ट कीजिए प्रॉपर्टीज और अब वहां पर आपको एक टैब मिलेगी ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट टैब के ऊपर आपको यहाँ पर नीचे मिलेगा protect object from accidental deletion. इसको आपको क्लियर करना है, क्लिक करना है अप्लाई के ऊपर और क्लिक करना है ओके के ऊपर। उसके बाद आप चाहे तो इसे डिलीट कर सकते हैं और चाहे तो आप उसे मूव कर सकते हैं, क्योंकि दोनों ऑपरेशन सेम ही है। और अब मैं यहां से सेलेक्ट कर लेता हूं मुंबई और क्लिक करता हूं ओके बटन के ऊपर। अब जो हमारा OU है वो सक्सेसफुली मूव हो चुका है मुंबई OU के अंदर में। OU की बेस्ट प्रैक्टिसेस के लिए मैं एक और यहाँ पर OU बना रहा हूं हमारा I T starter dot local domain के अंडर में। फॉर एग्जाम्पल आपकी कंपनी ऑपरेट हो रही है बड़ौदा में, इसलिए मैं उस OU को नाम दे रहा हूं बड़ौदा। इसके अंदर एक और OU बना रहा हूं जिसे मैं नाम दे रहा हूं यूजर्स। वापस क्लिक करता हूं बड़ौदा के ऊपर, इसे हम नाम देते हैं कंप्यूटर्स। अगेन क्लिक कर रहा हूं बड़ौदा के ऊपर, इसे नाम देता हूं सर्विस और ग्रुप्स। सो ये है हमारी लोकेशन को रिप्रेजेंट कर रहा है। और यहाँ पर जो मैंने OU का स्ट्रक्चर बनाया वो ये है कि बड़ौदा साइड के जितने भी यूजर्स है उसे हम स्टोर करेंगे यूजर्स कंटेनर के अंदर। अब मान लीजिए कि वहां पर आपके पास मल्टीपल डिपार्टमेंट है तो उसे वो सारे डिपार्टमेंट को आपको इसके अंदर स्टोर करना है। फॉर एग्जाम्पल आपके पास यहाँ पर है एचआर डिपार्टमेंट, तो आप यहाँ पर एचआर डिपार्टमेंट क्रिएट कर दीजिए। इस तरह से जितने भी कंप्यूटर्स अकाउंट है हमारे Active Directory के उसे हम स्टोर करेंगे कंप्यूटर्स के अंदर में, सर्विस को स्टोर करेंगे सर्विस के अंदर में और ग्रुप्स को स्टोर करेंगे ग्रुप्स के अंदर में। इस तरह से हम प्लान कर सकते हैं OU का हमारे Active Directory एनवायरनमेंट के अंदर। अब मान लीजिए कि आप किसी भी OU को डिलीट करना चाहते हो तो जब तक एक्सीडेंटल प्रोटेक्शन ऑन है तब तक आप उस OU को डिलीट कर नहीं पाओगे। तो उसके लिए सिंपली डिलीट करते वक्त आपको वो प्रोटेक्शन हटा देना है और उसके बाद ही आप उस पर्टिकुलर OU को डिलीट कर पाओगे।
फाइन। अब हमने मार्केटिंग के ऊपर से भी वो ऑब्जेक्ट हटाया था, बट सिर्फ उस टाइम पे हमने मूव किया था। तो जब भी आप मूव कर लो उसके बाद वापस आपको ये भूलना नहीं है कि वहां पर जो एक्सीडेंटल प्रोटेक्शन था उसे अनेबल कर दे। फाइन, तो वापस हम अनेबल कर देते हैं, अप्लाई और ओके। और अगर आप, आप गलती से भी उसे और जानबूझ के भी आप डिलीट करने की ट्राई करोगे तो भी डिलीट नहीं होगा, क्योंकि वो प्रोटेक्शन वहां पर ऑन है। और इस एग्जाम्पल में हम देख रहे हैं कि हमारे पास यहाँ पर मार्केटिंग OU है, तो मैं ये भी रिकमेंडेड करूंगा कि आप वहां पर OU का स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से डिजाइन कीजिए। मैं यहाँ पर एक और OU बना रहा हूं जिसे मैंने नाम दिया है मार्केटिंग यूजर्स, और उसी के अंदर आपके कंप्यूटर्स अकाउंट के लिए एक सेपरेट OU बनाइए। ओके, और अब हमारे पास दो सेपरेट OU है मार्केटिंग डिपार्टमेंट के अंदर। जितने भी मार्केटिंग डिपार्टमेंट के यूजर्स है उसे हम स्टोर करेंगे यहाँ पर, और जितने भी मार्केटिंग डिपार्टमेंट के कंप्यूटर्स है उस अकाउंट को स्टोर करेंगे यहाँ पर। अगर आपकी साइट बड़ी है और जहां पर Active Directory यूजर्स और ग्रुप्स ज्यादा है तो आप इस तरह का प्लानिंग कर सकते हो, और अगर साइट के अंदर यूजर्स कम है तो आप इस तरह का भी प्लानिंग कर सकते हो। OU को रीनेम करने के लिए सिंपली आपको क्लिक करना है OU के ऊपर, यहाँ पर राइट क्लिक कीजिए और सेलेक्ट कीजिए रीनेम, प्रेस कीजिए ओके बटन पे, और आप देख सकते हैं कि सक्सेसफुली जो OU है वो रीनेम हो चुका है। तो कुछ इस तरह से हम Windows Server 2019 Active Directory के अंदर OU create कर सकते हैं, रीनेम कर सकते हैं, मूव कर सकते हैं और डिलीट कर सकते हैं। इस वीडियो डेमोन्स्ट्रेशन के लिए इतना ही। नेक्स्ट वीडियो डेमोन्स्ट्रेशन में हम देखेंगे कि हम Active Directory के अंदर ग्रुप्स किस तरह से बना सकते हैं और कैसे उसे मैनेज कर सकते हैं। Thank you all for watching this video.